नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम mobile phone की ख़राब हुई बैटरी को रिपेयर करना सीखेंगे। आप जो यहाँ पर ये बैटरी देख रहे हो, ये सभी बैटरी mobile phone की ख़राब हुई बैटरी है। ये 3.7 वोल्ट में होती है। दोस्तों, अक्सर mobile phone की बैटरी और चार्जिंग की वजह से फूल जाती है या फिर किसी बैटरी को लंबे समय तक यूज न किया जाए तो भी वह ख़राब हो जाती है। इस प्रकार ख़राब हुई बैटरी आपको फेंकनी नहीं चाहिए, बल्कि आप उसे रिपेयर करके दोबारा यूज में ला सकते हो। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं mobile phone की ख़राब हुई बैटरी को दोबारा रिपेयर करने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा। पहले हम इन बैटरी को चेक करके देख लेते हैं। उसके लिए मैंने multimeter ले लिया है और इसको 20 वोल्टेज पर सेट कर लिया है और अब हम इन्हें चेक करके देखेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, ये 3.7 वोल्ट की बैटरी है और यहाँ पर इसके प्लस और माइनस वाले निशान बने हुए हैं। यहाँ पर ये प्लस वाला निशान है और ये माइनस वाला निशान है, ये इस प्रकार। और अब हम इसे multimeter से चेक करके देखेंगे ये ठीक कार्य कर रही है या नहीं कर रही है। उसके लिए मैंने multimeter की सुई इसके प्लस और माइनस पर लगा दी है और जैसा कि आप देख रहे हो, multimeter में कोई भी रीडिंग नहीं आई है। इसका मतलब है कि ये बैटरी बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। और अब हम दूसरी बैटरी चेक करके देखेंगे। इस पर मैंने multimeter की लीड लगा दी है, लेकिन multimeter में कोई भी रीडिंग नहीं आई है। इसका मतलब है कि ये भी बैटरी ख़राब है। और अब हम तीसरी बैटरी चेक करेंगे। ये यहाँ पर मैंने multimeter की लीड लगा दी है, लेकिन multimeter में कोई भी रीडिंग नहीं आई है। इसका मतलब है कि ये भी बैटरी ख़राब है। और अब हम इस वाली बैटरी को चेक करेंगे। यहाँ पर मैंने multimeter की लीड लगा दी है और ये हमें यहाँ पर 3.7 वोल्टेज दिखा रहा है। ये जैसे कि आप देख रहे हो, ये हमें 3.7 वोल्टेज यहाँ पर दिखा रहा है। इसका मतलब है कि ये बैटरी ठीक कार्य कर रही है। और अब जो ये दूसरी ख़राब हुई बैटरी है, हम इन्हें रिपेयर करना सीखेंगे। इन बैटरी को रिपेयर करने के लिए दोस्तों, हमें इन्हें बगैर मोबाइल के मैनुअली चार्ज करना होता है। हम इन सभी बैटरी को डायरेक्ट सप्लाई देकर इन्हें चार्ज करेंगे, उसके बाद फिर इन्हें चेक करेंगे। आप जो यहाँ पर ये बैटरी देख रहे हो, हम सबसे पहले इसे रिपेयर करेंगे। उसके लिए हमें ये चार्ज करनी होगी और चार्ज करने के लिए मैंने यहाँ पर ये 12 वोल्ट की सप्लाई ले ली है। जैसे कि आप देख रहे हो, ये दो वायर ले ली है मैंने, जिसमें 12 वोल्ट सप्लाई है। हम चेक करके देख लेते हैं। हम multimeter से पहले इन वायर में सप्लाई चेक कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पर multimeter की लीड ले ली है और दोनों लीड मैंने इन दोनों वायर से इस प्रकार लगा दी है। और जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, हमें यहाँ पर लगभग 13 वोल्टेज दिखा रहा है। इसका मतलब है कि वायर में सप्लाई आ रही है। और अब हम इनसे बैटरी चार्ज करेंगे। ये हमें प्लस वाली वायर बैटरी के प्लस वाले पॉइंट से लगानी होगी और माइनस वाली वायर बैटरी के माइनस वाले पॉइंट से लगानी होगी। ये इस प्रकार हमें ये लगभग यहाँ पर ये 5 मिनट तक चार्ज करनी होगी। इसी प्रकार हम इसको 5 मिनट तक चार्ज करेंगे।
और उसके बाद फिर हम इसको चेक करेंगे। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों कि mobile phone की बैटरी को मैनुअली चार्ज करते समय हमें इसमें पाँच एम्पियर से ज़्यादा का करंट नहीं देना होता है, क्योंकि ज़्यादातर मोबाइल की बैटरी 700 एम एच से लेकर 5000 एम एच तक होती है। इसलिए दोस्तों हमें इसे पाँच एम्पियर से ज़्यादा का करंट नहीं देना होता है, वरना बैटरी फट भी सकती है या फिर जो बैटरी के सेल से जो बाहर प्लस और माइनस वाले कनेक्टर पत्ती जुड़ी हुई होती है उनमें ख़राब हो सकती है। और अगर दोस्तों चार्ज करते समय बैटरी ज़्यादा गर्म हो रही है तो हमें इसकी चार्जिंग को हटा देना चाहिए। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों कि बच्चे इस प्रकार का कार्य बिल्कुल न करें, बच्चों को ऐसे कार्यों से दूर ही रहना चाहिए। ये बैटरी हमने लगभग पाँच मिनट तक चार्ज कर ली है और अब हम इसकी वोल्टेज चेक करके देखेंगे। उसके लिए मैंने multimeter की लीड ले ली है और अब हम multimeter की लीड इसके प्लस और माइनस पर लगाएंगे। ये इस प्रकार ये multimeter की लीड मैंने इसके प्लस और माइनस पर इस प्रकार लगा दी है, जैसे कि आप देख रहे हो। हमें multimeter में यहाँ पर तीन पॉइंट एक पाँच वोल्टेज दिखा रहा है। इसका मतलब है कि बैटरी चार्ज होने लगी है। इसी प्रकार हम इसको थोड़ा और चार्ज कर लेंगे। इसके लिए मैंने ये प्लस और माइनस की वायर ले ली है और अब हम माइनस वाली वायर इसके माइनस वाले पॉइंट से लगा देंगे और प्लस वाली वायर इसके प्लस वाले पॉइंट से लगा देंगे। इस प्रकार हम इसको थोड़ा और चार्ज कर लेंगे ताकि यह अच्छी प्रकार कार्य करने लगे। इसको हम इसी प्रकार दो से तीन मिनट तक और चार्जिंग कर लेंगे और उसके बाद फिर हम इसकी वोल्टेज चेक करके देखेंगे। और चार्जिंग करते समय ध्यान रहे दोस्तों, बैटरी के प्लस और माइनस वाले पॉइंट एक दूसरे से टच नहीं होने चाहिए। इसलिए चार्जिंग करते समय हमें इसकी प्लस और माइनस वाली वायर बहुत ही सावधानी से लगानी होती है ताकि वे एक दूसरे से टच न हो। इस प्रकार हमने ये चार्ज कर ली है और अब हम इसे फिर चेक करके देखेंगे। इसके लिए मैंने multimeter की लीड ले ली है और अब दोनों multimeter की लीड हम इसके प्लस और माइनस वाले पॉइंट पर लगा देंगे। ये इस प्रकार हमें दोनों लीड इसके प्लस और माइनस वाले पॉइंट से लगाकर इसको चेक करना होगा। ये इस प्रकार मैंने दोनों लीड यहाँ पर लगा दी है और यहाँ multimeter में हमें तीन पॉइंट दो छः वोल्टेज दिख रहे हैं, यानी कि सवा तीन वोल्टेज बैटरी में बन चुके हैं। इसका मतलब है कि बैटरी ठीक कार्य करने लगी है। अब आप इस बैटरी को mobile phone में यूज कर सकते हो। और अब इसके बाद हम यहाँ पर दूसरी बैटरी की रिपेयर करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये दूसरी बैटरी ले ली है और जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हो, ये बैटरी बीच में से कुछ फूली हुई है, यानी कि ये इसके अंदर गैस बन गई है, इसलिए ये बीच में से फूल गई है। इसके लिए दोस्तों हमें सुई या किसी भी नुकीली चीज़ से इसके ऊपर वाले कवर में एक छेद बना देना होगा ताकि इसके अंदर बनी गैस निकल जाए। इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक सुई ले ली है और अब हम इस सुई से इसके ऊपर वाले कवर में एक छेद बना देंगे ताकि जो इसके अंदर गैस बनी हुई है वो आसानी से निकल जाए। ये इस प्रकार दोस्तों हम सुई या किसी भी नुकीली चीज़ से इसके ऊपर वाले कवर में कुछ इस प्रकार एक छेद बना देंगे।
जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, हमें इस प्रकार इसके ऊपर वाले कवर में एक छेद कर देना होगा। ये मैंने इसके ऊपर वाले कवर में सुई से एक छेद बना दिया है और अब इसके बाद अंगूठे से दबाकर हम बैटरी के अंदर बनी सारी गैस को बाहर निकाल देंगे। ये इस प्रकार दोस्तों हमें बैटरी को अंगूठे से दबा देना चाहिए ताकि इसके अंदर बनी पूरी गैस बाहर निकल जाए। इसके अंदर बनी सारी गैस बाहर निकाल देने के बाद हम फिर इसको चेक करके देखेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये multimeter की लीड ले ली है और अब हम इसकी वोल्टेज चेक करके देख लेते हैं। उसके लिए हमें प्लस और माइनस पर ये लीड लगा देनी होगी। इस प्रकार प्लस और माइनस पर मैंने ये multimeter की लीड लगा दी है, जैसे कि आप देख रहे हो। और यहाँ पर multimeter में हमें कोई वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। हमें यह बैटरी एक बार मैनुअली चार्ज करनी होगी और उसके बाद फिर हम इसे चेक करेंगे। इसको मैनुअली चार्ज करने से पहले दोस्तों जो इसके प्लस और माइनस वाले ये पॉइंट हैं, इन पर कार्बन आ गया है। हमें इनको अच्छी प्रकार साफ़ कर लेना चाहिए। आप पेंचकस या किसी अन्य चीज़ से यहाँ से इसको इस प्रकार साफ़ कर लें और इसके ये सभी पॉइंट अच्छी प्रकार साफ़ कर लेने के बाद ही हम इसे फिर मैनुअली चार्ज करेंगे। इस प्रकार हमें ये अच्छी प्रकार यहाँ से साफ़ कर लेना चाहिए। इस प्रकार मैंने ये सभी पॉइंट इसके साफ़ कर लिए हैं और अब हम इसे यहाँ पर 12 वोल्ट की सप्लाई देकर मैनुअली चार्ज करेंगे। ये इस प्रकार हमें इसके प्लस वाले पॉइंट से प्लस वाली वायर और माइनस वाले पॉइंट से माइनस वाली वायर इस प्रकार लगा देनी होगी। और जैसे कि हमने पहली बैटरी को चार्ज किया था, हम इसको भी इसी प्रकार चार्ज कर लेंगे। यहाँ पर हमें लगभग ये पाँच मिनट तक चार्ज कर लेनी चाहिए, उसके बाद ही हम इसे चेक करेंगे। ये कुछ इस प्रकार मैंने इसकी प्लस और माइनस वाली दोनों वायर इसके दोनों पॉइंट से लगा दी है और लगभग हमें इसी प्रकार ये पाँच मिनट तक चार्ज करनी होगी और पाँच मिनट के बाद हम इसे multimeter से चेक करके देखेंगे। ये लगभग इसे पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इसे multimeter से चेक करके देखेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये multimeter की लीड ले ली है और अब हम इसकी वोल्टेज चेक करके देखेंगे ये चार्ज हो रही है या नहीं हो रही है। इस प्रकार मैंने प्लस और माइनस से ये दोनों लीड लगा दी है और multimeter में हमें यहाँ पर कोई भी वोल्टेज नहीं दिखा रहा है। इसका मतलब है कि ये बैटरी बिल्कुल भी चार्ज नहीं हो रही है। दोस्तों, इस बैटरी के अंदर कोई ख़राबी है, इसलिए ये चार्ज नहीं हो रही है और अब हम इसे रिपेयर करेंगे। इसको रिपेयर करने के लिए दोस्तों जो ये इसके ऊपर ये प्लास्टिक लगी हुई है, हमें इसको यहाँ से हटा लेना होगा। उसके बाद ही हम इसे रिपेयर करेंगे। हमें कुछ इस प्रकार इस प्लास्टिक को यहाँ से हटा लेना होगा। जैसे कि आप देख रहे हो, हमें बहुत सावधानी से इसे यहाँ से इस प्रकार हटा लेना होगा। अब इसके बाद दोस्तों जो आप इसके अंदर ये पत्ती देख रहे हो, जो अंदर वाले सेल से बाहर प्लस और माइनस वाले पॉइंट्स के बीच जुड़ी हुई होती है, ये अंदर से हट गई है। ये माइनस वाला पॉइंट यहाँ से हटा हुआ है, इसीलिए ये बैटरी चार्ज नहीं हो रही है। हमें यहाँ पर लगी इस प्लास्टिक को अलग करना होगा। ये कुछ इस प्रकार हमने यहाँ से इसको अलग कर लिया है और अब हम इसको चेक करके देखेंगे।
इसको चेक करने के लिए हमें यहाँ पर multimeter लेना होगा। इस प्रकार मैंने यहाँ पर ये multimeter ले लिया है और अब हम इसकी वोल्टेज चेक करके देख लेते हैं। इसके लिए मैंने multimeter की लीड ले ली है और अब हम multimeter की लीड को इसके प्लस और माइनस वाले पॉइंट से लगाएंगे। ये इस प्रकार हमें यहाँ पर बहुत ही कम वोल्टेज शो हो रही है, ये इस प्रकार। और अब हम इसे मैनुअली चार्ज करेंगे और फिर उसके बाद चेक करेंगे। ये इस प्रकार दोस्तों, यहाँ पर ये हमें बहुत ही कम वोल्टेज शो हो रही है, जैसा कि आप देख रहे हो। और अब हम इसे मैनुअली चार्ज करेंगे। उसके लिए मैंने ये 12 वोल्ट की वायर ले ली है और अब हम इसकी प्लस वाली वायर इसके प्लस वाले पॉइंट से और माइनस वाली वायर माइनस वाले पॉइंट से इस प्रकार लगा देंगे और इसको हम लगभग पाँच मिनट तक चार्ज करेंगे। फिर उसके बाद हम इसे चेक करके देखेंगे ये चार्जिंग ले रही है या नहीं ले रही है। हमने ये लगभग पाँच मिनट तक चार्ज कर ली है और अब हम इसे चेक करके देखेंगे। इसको चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर multimeter की लीड ले ली है और अब हम इससे इसकी वोल्टेज चेक करेंगे। ये यहाँ पर मैंने प्लस वाली लीड इसके प्लस वाले पॉइंट से लगा दी है और माइनस वाली लीड माइनस वाले पॉइंट से लगा दी है। Multimeter में हमें लगभग एक वोल्टेज शो हो रही है। इसका मतलब है कि बैटरी चार्जिंग ले रही है। इसे हम थोड़ा और चार्ज कर लेते हैं, फिर उसके बाद चेक करके देखेंगे। ये इस प्रकार मैंने दोनों लीड इसके दोनों पॉइंट से लगा दी है और अब हम इसे थोड़ा और चार्ज कर लेते हैं, उसके बाद फिर इसे हम चेक करके देखेंगे। अब लगभग इसको एक मिनट और हो चुका है और अब हम इसे चेक करके देख लेते हैं। उसके लिए मैंने multimeter की लीड ले ली है और अब हम इसके प्लस और माइनस वाले पॉइंट से लगाकर इसकी वोल्टेज चेक करेंगे। मैंने ये दोनों multimeter की लीड इस प्रकार लगा दी है और अब हमें यहाँ पर एक पॉइंट एक वोल्टेज मिल रही है। इसका मतलब है कि बैटरी थोड़ी चार्जिंग और ले रही है। ये बैटरी पहले वाली बैटरी से ज़्यादा एम एच वाली बैटरी है, इसलिए ये चार्ज होने में थोड़ा ज़्यादा समय लेगी। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, ये बैटरी का जो आप देख रहे हो यहाँ पर ये माइनस वाला पॉइंट होता है और ये प्लस वाला पॉइंट होता है। आप इनसे दो वायर के टुकड़े जोड़कर आप इस बैटरी को किसी और कार्य में भी प्रयोग कर सकते हो। इस प्रकार दोस्तों आप अपने mobile phone की ख़राब हुई किसी भी प्रकार की बैटरी को स्वयं घर पर ही बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हो। और बच्चे ऐसे कार्य से दूर रहे, इस प्रकार का कार्य बच्चे बिल्कुल न करें। और दोस्तों अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड जो भी वीडियो चाहिए आप हमें वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें। आपको जो वीडियो चाहिए होगी हम वही वीडियो अपलोड करेंगे। और दोस्तों अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक व शेयर ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही यूजफुल वीडियो अपलोड करता रहूँगा।